पूरे भारत में कोरोना वाइरस के भार्ट से लोग अपने बचाओ करने का उपाई धून रहे हैं वही मेनपरी कोरोना बायरस से पूरी तरीके से सुरचित है जिला अधिकारी महनबादुर सींग ने सभी से निवेदन किया है कि जूटी अफवाहर ना फैलाएं और लोगों को जागरूप करें जिला अस्पताल में डॉक्टरों की टीम मूँ पर मास्क लगा कर अपने आपको सुरचित किये हुए है देखे गए वही डॉक्टर की ओर से यहां आने वाले लोगों को भी जागरूप करते हुए देखा गया जिला अस्पताल में पहुँचने वाले लापरवाही बरत रहे हैं अस्पताल में तैनाट डॉक्टर राजकुमा ने इस बाइरस से बचने के लिए और क्या कुछ बताया है यह जरा आप भी सुनिये अभी तक मैनपूरी में कोई केस नहीं देखा गया है एक संदिक केस यहाँ जिला अस्पताल में पूरी में कल एडमेट किया गया था जिसका सेंपल स्क्रीनिंग के लिए बेजा गया तो आज उसकी रिपोर्ट आई है वो नेगिदेव है क्या करना चलिए लोगों को इससे बचने के लिए भी इससे बचने के लिए लोग मास्क पहने सैनिटाइजर का इस्तिमाल करें बार बार अपने हाथों को दोएं और जिसे छी का रही है या सांस लेने में दिक्कत हो रही है उससे कम से कम एक मिटर की दूरी बनाए तो इस बग जो है मैंन पुरी में इस तरीके का कोई केस नहीं अभी तो कोई नहीं है जे अफवाओं से क्या चलना है अफवाओं की तरफ धियान ना दे क्योंकि इस समय मौसम भी चेंज हो रहा है तो उस वज़े से लोगों को सिंपल वाइरल दुखाओं वगेरा भी है उससे कोरोना की तरफ ना जाए क्या नाम आपका ड़क्तर राच केस नहीं आया संग्डिक्द एक व्यक्ति था उसकी जाचकी कि वो भी स्वच्च और स्वस्थ पाया गया मैं उन लोगों से निवेदन और अग्रह करना चाहूंगा कि हमारे परवार हमारी फैमली में कोई भी इस तरीके की अफवा या बाट सेप, ट्यूटर, फेस्बुक पर मेंसेज ना करें, जिससे हमारे मैंन पुरी निवासी भै भी तो है। भै भह बहुत बुरी चीज़ है और गलत अफवाओं से दूर रहें और अफवाओं आप भी न फैलाएं और फैलने भी न दें, क्योंकि अफवाओं से धहसत पहल जाती है और दहसत में आदमी खु नहीं का सकती है तो इसका मतलब यह नहीं है कि हमारे मैनपुरी में कोरोना वायरस से कोई पीड़ेता है मैं सभी से निवेदन करना चाहूँगा कि इस तरीके की अफवाओं से दूर रहें और हमारा मैनपुरी सुंदर और साफ सुच्छ है और उसे ऐसा ही बनाए रखे है दन्यवाद मैं जो अफवाओं चल लहीं है वो उसके लिए क्या कहेंगा क्या कहना चाहेंगे लोगों के लिए तक क्या नाम आपका क्या कहना चाहिए है क्या क्या कहना चाहिए है क्या क्या नाम आपका हर्श यादव